नमस्कार, welcome to study 24 Bihar Kaushal Vikas प्रशिक्षण। जी हाँ दोस्तों, जो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, अगर आप इसमें प्रशिक्षण लेते हैं तो आपको निश्चित रूप से जॉब भी मिलती है, ठीक है। जिसमें आप प्रशिक्षण करेंगे उसी में आपको जॉब भी दी जाती है। तो ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है, ये 2021 के लिए निकाला गया है। तो ये पूरी भारत सरकार से मान्यता प्राप्त है, कोई भी दिक्कत नहीं होगी आपको, ठीक है। तो कैसे ऑनलाइन करना है देखेंगे और सारी जानकारियाँ भी इस वीडियो में देखने को मिल जाएंगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए पल पल के अपडेट के लिए। तो यहाँ पे जो दोस्तों आप देख पा रहे होंगे CIPET, ठीक है, C I P E T dot G O V dot in. तो इस पर अगर आप आते हैं दोस्तों तो ये देखिएगा, ये भारत सरकार की ही प्रशाखा है जिसमें आप आवेदन करके प्रशिक्षण प्राप्त कर सकते हैं और साथ-साथ रोजगार भी आपको इसी में दी जाती है। तो आवेदन कैसे करना है आपको यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ। इसकी ही शाखा, भारत सरकार की ही शाखा एक बिहार में भी है, हाजीपुर में, इंडस्ट्रियल एरिया में। तो ये जो चार लाइन आपको दिखाई दे रही है, इस पर क्लिक करते हैं। यहाँ पे क्लिक करिएगा तो देखिए नीचे आपको सी CIPET का आपको प्रशाखा मिल जाएगा। देखिए CIPET पे क्लिक करते हैं। देखिए ये क्लिक करते ही आपको यहाँ पे चूज करना होता है। देखिए हाजीपुर आपको दिखाई दे रहा होगा, ये थोड़ा सा डार्क कलर में है इसलिए आपको कम दिखाई देगा। तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपको हाजीपुर पे ये ओपन हो जाती है, ठीक है। ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे दे ये खुल चुका है, हाजीपुर का जो सेंटर है वो खुल चुका है। C I P E T centre for skilling and technical support C S T S Hajipur, ठीक है। इस पे आएंगे तो आप, आप आपको आवेदन करने का मौका मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया है तो मैं आपको बिल्कुल आसान भाषा में समझा देता हूँ। तो चलिए देखते हैं। तो ऑनलाइन आवेदन करने के लिए और डिटेल जानने के लिए आपको क्या करना है, गूगल में आना है सिंपली और आपको बिहार हेल्प डॉट इन पे चला जाना है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं बिहार हेल्प डॉट इन, इसको ओपन कर लेना है गूगल में। चलिए देखिए ये वेबसाइट आ चुकी है बिहार हेल्प डॉट इन। यहाँ पे भी आपको वही जानकारियाँ जो है मिल जाएंगी जो कि बिल्कुल आसान भाषा में आपको मिलती है, ठीक है। तो यहाँ पे आते हैं नीचे, तो ये रहा। नीचे आने के बाद देखिए यहाँ पे जो लेटेस्ट जॉब आपको दिखाई दे रही है, लेटेस्ट जॉब सेक्शन में Central Institute of Plastic Engineering and Technology online job for twelfth pass. तो इस पर क्लिक करते हैं, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे तो आपको डिटेल भी मिल जाएगी और आवेदन करने का लिंक भी मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आने के बाद आप देखेंगे कि क्या-क्या डिटेल दिया गया है। ये उद्योग विभाग बिहार सरकार से मान्यता प्राप्त है, भारत सरकार से मान्यता प्राप्त है और इसके अंतर्गत आपको निःशुल्क आवासीय रोजगार एवं प्रशिक्षण CIPET Hajipur में विभिन्न ट्रेडों में चलाया जा, जाता है, जिसमें आपको आवेदन करना होता है ऑनलाइन, ठीक है। तो यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर देखिए ये जो डिटेल है, ये अखबार वाला डिटेल है, यहाँ पे क्या-क्या दिया गया है मैं आपको दिखा देता हूँ।
ऑनलाइन डेट वगैरह जो है यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे देखिए यहाँ पे दिया गया है निःशुल्क आवासीय प्रशिक्षण निश्चित रोजगार, ठीक है। उद्योग विभाग बिहार सरकार के अंतर्गत ये विभिन्न ट्रेडों में हाजीपुर में ये चलाई जाती है, जिसमें पूरे बिहार से लोग आवेदन करते हैं और अच्छा खासा जॉब भी मिलता है प्रशिक्षण के बाद। तो देखेंगे पहला है मशीन ऑपरेटर पलास्टिक प्रॉसेसिंग और दूसरा है मशीन ऑपरेटर इंजेक् इंजेक्शन मोल्डिंग और मशीन ऑपरेटर ब्लो मॉडलिंग और मशीन ऑपरेटर plastic executive extrusion और पांचवा है मशीन ऑपरेटर टूल रूम। तो इसके लिए आवेदन होता है, छः महीने का ये प्रशिक्षण है और बारहवीं पास होना चाहिए, आईटीआई पास होना चाहिए और सामान्य एवं पिछड़ा वर्ग के लिए 18 से 35 वर्ष उम्र होनी चाहिए और एससी एसटी के लिए 18 से 40 साल के बीच की उम्र होनी चाहिए। अब आवेदन की बात करते हैं दोस्तों, तो देखिए 25 जनवरी जो है लास्ट डेट है आवेदन करने का और उसके बाद काउंसलिंग की तिथि जो है 27 जनवरी 2021 दी गई है और प्रशिक्षण प्रारंभ होगा 1 फरवरी 2021 को, ठीक है। और आवेदन करने के लिए देखिए यहाँ पे जो लिंक दी गई है ये इसी वेबसाइट पे आपको ये लिंक मिल जाएगी। तो यहाँ पे आके आप पूरा डिटेल भी पढ़ सकते हैं और आवेदन करने के लिए देखिए नीचे लिंक दिया हुआ है जहां से आप आसानी से आवेदन कर सकते हैं। देखिए ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए यहां पे क्लिक करते हैं, ये देखिए ये जो है डायरेक्टली आपका गूगल क्रोम में ही खुलेगा, ठीक है। गूगल क्रोम से ही करिएगा तो आपका आसानी से आवेदन भरा जाए भरा जा सकता है। देखिए ये आवेदन खुल चुका है। यहाँ पे आएंगे तो आपको सबसे पहले अपना ईमेल आईडी डालना होगा, ठीक है। सबसे पहले आपको अपना ईमेल आईडी डालना होगा अनिवार्य रूप से। उसके बाद यहाँ पे नीचे आएंगे तो देखिए यहाँ पे आपको चूज़ करना होगा। देखिए ये चूज़ करते हैं कि कौन सा ये डिपार्टमेंट जो है आपको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ department of industries government of Bihar, ठीक है। यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद ये कोर्स अवधि सेलेक्ट कर लेते हैं छः महीने वाला, ठीक है। और यहाँ पे उम्मीदवार का नाम भर देना है, उम्मीदवार का नाम, पिता का नाम, माता का नाम, और यहाँ पे लिंक सेलेक्ट कर लेना है, जे मेल मेल फीमेल जो भी है। और यहाँ पे वर्ग सेलेक्ट कर लेते हैं कौन सा कैटेगरी है, तो एससी सेलेक्ट कर देते हैं। यहाँ पे चूज़ वैवाहिक स्थिति, आप शादीशुदा हैं या नहीं तो नो कर देते हैं। जन्म तिथि आपको सेलेक्ट कर लेनी है यहाँ से, डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद यहाँ नीचे आएंगे तो आपका तिथि पर उम्र जो है ऑटोमेटिक आ जाएगी, अगर नहीं आएगी तो आपको खुद से लिख देना है, ठीक है। उसके बाद उच्चतर योग्यता आपकी क्या है, हायर क्वालिफिकेशन क्या है, वो सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे सेलेक्ट कर देते हैं और सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आएंगे तो आवेदक का मोबाइल नंबर भरना है, ठीक है, उम्मीदवार का मोबाइल नंबर और माता पिता का अगर मोबाइल नंबर भी यहाँ पे डालना है, ठीक है। माता या पिता का किसी का भी या फैमिली का नंबर यहाँ पे डाल सकते हैं। और उसके बाद संचार के लिए एड्रेस आप अपना लिख देना है, एड्रेस पूरा पता लिखना है, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है और उम्मीदवार की फ़ोटो यहाँ पे अपलोड कर देनी है ऐड फाइल पे। और यहाँ पे माध्यमिक परीक्षा अंक यानी मैट्रिक का मार्कशीट यहाँ पे अपलोड कर देना है। कम से कम एक एम बी का होना चाहिए, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा एक एम बी का होना चाहिए, एक एम बी से ज़्यादा का फाइल जो है अपलोड नहीं होगा। और उसके बाद इंटरमीडिएट का यहाँ पे अपलोड कर दीजिए और यहाँ पे आवासीय प्रमाण पत्र अपलोड कर दीजिए, ठीक है, रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट। और का कास्ट सर्टिफिकेट अगर आपका मांगता है तो कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करना है। आय प्रमाण पत्र भी अपलोड करना है अगर आपके पास है तो, ठीक है, नहीं है तो नहीं भी डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मांग रहा है तो डाल दीजिएगा, ठीक है। और उसके बाद टर्म एंड कंडीशन पे क्लिक करते हैं और टर्म एंड कंडीशन पे क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे। सबमिट पे क्लिक करते ही आपको ये कैप्चा दिखाई देगी, विजुअल कैप्चा। इसमें देखिए पूछ रहा है कि स्टेयर्स यानी सीढ़ी किस में है, कौन से तस्वीर में सीढ़ी है, तो उसको सेलेक्ट करना है। तो देखिए इसमें दिखाई दे रहा है, इसमें दिखाई दे रहा है, इसमें दिखाई दे रहा है, तो हम तीनों को सेलेक्ट कर लेंगे। तीन में सीढ़ी दिखाई दे रही है, इसको सेलेक्ट करते हैं, इसको और इसको, और वेरीफाई पे क्लिक कर देंगे। वेरीफाई यहाँ पे वेरीफाई होने के बाद दोस्तों देखिए थोड़ा सा एक दो मिनट का टाइम लेता है। उसके बाद दोस्तों आपको एक मैसेज मिल जाएगा आपके आवेदन के लिए और आपके ईमेल आईडी पे भी भेज दी जाती है डिटेल, ठीक है। धन्यवाद। CIPET C S T S Hajipur में कौशल पर विकास प्रशिक्षण कार्यक्रम के लिए आपका आवेदन प्राप्त कर लिया गया है। काउंसलिंग के लिए आपको आपके मोबाइल नंबर पर कॉल और एसएमएस द्वारा सूचित किया जाएगा। अधिक जानकारी के लिए संपर्क कर सकते हैं। देखिए ये मोबाइल नंबर दिया गया है, सुबह दस बजे से शाम पाँच बजे तक, ठीक है। ये आपका सी ये यहाँ पे ये मैसेज मैसेज दे दिया जाता है। साथ साथ आपके ईमेल आईडी पे, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, ये रहा। देखिए मैं आपको ईमेल आईडी भी खोल के दिखा देता हूँ ताकि आपको यहाँ पे देख सकते हैं। ये रहा, मैं ईमेल आईडी पे खोल के दिखा देता हूँ आपको जो मैसेज आया है, देख सकते हैं। ये रहा, ओपन कर लेते हैं। देखिए ये रहा, आ चुका है गूगल फॉर्म्स के तरफ से। यहाँ पे देख सकते हैं ये short term course registration form, short term course. तो यहाँ पे जो आप जो भी आपने आवेदन भरा था उसका डिटेल यहाँ पे नीचे आपको दिखा पूरा आ जाता है, ठीक है। जो भी आपने आवेदन भरा था उसका पूरा डिटेल यहाँ पे नीचे आ जाता है, जिसे आप देख देख सकते हैं सारा कुछ डिटेल के साथ। तो जैसे ही काउंसलिंग होगी उसके लिए आपको मैसेज मिल जाएगा आपके मोबाइल पे और ईमेल आईडी पे, ठीक है। और जिस दिन आपको समय दिया जाएगा, डेट टाइम दिया जाएगा, उस दिन आपको काउंसलिंग के लिए जाना होगा हाजीपुर, ठीक है। तो ये सिर्फ जो वैकेंसी है दोस्तों ये बिहार के लिए, ओनली फॉर बिहार के लिए था और ये बिहारवासी ही इसमें आवेदन कर सकते हैं और कोई भी आवेदन शुल्क नहीं है, बिल्कुल मुफ्त है, तो कोई भी दिक्कत नहीं है। तो जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए पल पल के अपडेट के लिए। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।